Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे the march to Dandi. यही टॉपिक है नेक्स्ट आपका। अब टॉपिक को समझो जरा अच्छे से, काफी इंटरेस्टिंग टॉपिक है, ठीक है। यहाँ पे जो मार्च लिखा है तो मार्च मार्च अप्रैल मई वाला नहीं है, ठीक है। मार्च का मतलब क्या होगा यहाँ पे कि दल बना के आगे बढ़ना, जैसे आप स्कूल में देखते हैं ना फॉरवर्ड मार्च, मार्च पास्ट होती है, वो वाली मार्च, ठीक है। तो march to Dandi मतलब आप जो एक मोर्चा निकाल के लेके जा रहे हैं, ठीक है, वो डांडी की तरफ लेके जा रहे हैं। अब डांडी क्या है? तो डांडी भी एक जगह है। कहां है? गुजरात में। क्यों जाते हैं? तो उसमें बहुत सारे सवाल हैं, ठीक है, क्या, क्यों, कैसे, वो सारी चीजें मैं आपको समझाऊंगा, ठीक है। कहानी बनाएंगे, कहानी में सारे इश्यूज को क्या कर लेंगे, हम मोतियों की तरह पिरो लेंगे और फिर हम उसकी एक माला बना देंगे, ठीक है। तो मतलब कुल मिला के हम क्या करने वाले हैं, सारे कंसेप्ट को लिंक करने वाले हैं। अभी तक हमने क्या देखा, देखो तो एक छोटा सा स्नैप रिकैप करते हैं पूरे चैप्टर का। तो हमने स्टार्टिंग से देखा जो हमारा National Movement है तो वो किस तरह से 18 अलग अलग ऑर्गेनाइजेशन बनी, 1885 में कांग्रेस बनी, इवॉल्व होता, होते हुए आया। तो मॉडरेट्स, एक्सट्रीमिस्ट, सभी लोग धीरे धीरे क्या कर रहे थे, ग्रो कर रहे थे, ठीक है। सबने अपने अपने आइडियोलॉजी के हिसाब से National Movement में कंट्रीब्यूशन दिया। फिर गांधी जी आते हैं तो एक गांधीयन फेज अलग चला। तो पहली बार कंट्री में कोई बड़ा नेशन वाइड मूवमेंट हुआ तो जैसे हमने रॉलेट सत्याग्रह वो सारे इश्यूज देखे, जलियांवाला बाग इशू, ठीक है, जलियांवाला बाग मैसाकर जो हुआ, उसके बाद में फिर खिलाफत एजिटेशन और नॉन कॉपरेशन मूवमेंट कंट्री में लॉन्च किया गया। नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को कॉल ऑफ किया गया, जो खाली ट्रूस पीरियड रहा 1922 से 29 तक का, वो भी हमने समझा, उसमें कितनी सारी एक्टिविटीज हुई। लास्ट वीडियो में हमने क्या देखा, लास्ट वीडियो में हमने देखा कि रेवोल्यूशनरी नेशनलिस्ट का भी एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन था हमारे देश को आजादी दिलाने में। ये सारी चीजें हमने पढ़ी अभी तक, ठीक है, बोलो हाँ। अब क्या है, देखो मैंने आपको रिकैप करवा दिया पूरा चैप्टर। अब क्या है हमारे पास आगे, तो अब जो अगला टॉपिक है, अब जो हमारा टॉपिक जिस तरफ मार्च कर रहा है, ठीक है, वो क्या है, वो है march to Dandi, या फिर हम कह सकते हैं कि अब अगला बड़ा मूवमेंट जो आने वाला है सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट, उसे हम पढ़ने वाले हैं, डिस्कस करने वाले हैं। बैकग्राउंड समझो पूरा, आगे ना समझ में यहां तक। तो देखो, पूर्ण स्वराज would never come on its own. Mahatma Gandhi ने कहा कि भैया पूर्ण स्वराज चाहिए आपको, कंप्लीट इंडिपेंडेंस, ठीक है। 1929 के जैसे कांग्रेस सेशन में क्या होता है कि जवाहरलाल नेहरू जहां जब लाहौर सेशन में प्रेसाइड करते हैं, मैंने बताया था आपको, तो लाहौर सेशन में वो क्या करते हैं, ये नारा भी देते हैं, क्या पूर्ण स्वराज का नारा देते हैं कि कंप्लीट इंडिपेंडेंस चाहिए। अब तो क्या है कि डोमिनियन स्टेटस और ये वो इनमें काम नहीं चलेगा, आदिवादी इंडिपेंडेंस नहीं लेंगे, लेंगे तो आजादी पूरी लेंगे। तो महात्मा गांधी ने कहा कि पूर्ण स्वराज would not come on its own, ऐसा नहीं कि स्वराज खुद अपने दो पैरों पे चल के आएगा आपके पास, बोलेगा कि मैं आ गया, ठीक है। आपको क्या करना होगा, आपको आजादी लेना होगी, ठीक है। इतने अच्छे नहीं ब्रिटिश के आपको आजादी दे देंगे, तो आप आजादी कैसे लोगे, ठीक है। It had To be fought for. अब आप बोलोगे लड़ाई की बात कर रहे हैं महात्मा गांधी, वायलेंस, देखो फॉट फॉर मतलब ये नहीं कि मारना पीटना ही है, मतलब आपको संघर्ष करना होगा आजादी के लिए, ठीक है। अब कैसे संघर्ष करोगे, तो in 1930 Gandhi ji declare that he would lead a march to break the salt law. Salt law क्या चीज है ये, देखो समझो क्या होता था कि पहले ब्रिटिश गवर्नमेंट जो है तो वो क्या कर रही थी, सॉल्ट के ऊपर टैक्स लगाती थी, ठीक है। मैन्युफैक्चरिंग होती थी अगर सॉल्ट की तो it was being taxed, tax लगा दिया जाता था कि हम ये आपको सॉल्ट बनाना तो आपको टैक्स देना पड़ेगा गवर्नमेंट को। अब महात्मा गांधी ने क्या बोला कि ये जो टैक्स लगा रहे हैं सॉल्ट के ऊपर, सॉल्ट मैन्युफैक्चरिंग के ऊपर, इसके अगेंस्ट में हम मार्च करेंगे, इसके अगेंस्ट में हम क्या करेंगे, एक मोर्चा खोलेंगे, हम प्रोटेस्ट करेंगे नॉन वायलेंटली, ठीक है। तो अब आप बोल सकते हो कि ये क्या चीज है, मतलब सॉल्ट ब्रिटिश कहां से आ गए। तो देखो महात्मा गांधी ने बहुत सोच समझ के पूरा डिसीजन लिया था। तो according to this law the state had monopoly on the manufacture, manufacturing, ठीक है, on the manufacturing and sale of salt. तो स्टेट के पास में मोनोपोली होती थी। मोनोपोली मतलब क्या होता है, मोनोपोली मतलब एकात्मता का अधिकार, या फिर कह सकते हैं कि इंडिविजुअल राइट्स होते थे पूरे। कि मोनोपोली का सिंपल सा मतलब ये कि जो स्टेट था, जो ब्रिटिश गवर्नमेंट थी, वही सॉल्ट प्रोड्यूस कर सकती थी, दूसरा कोई करेगा तो उसके ऊपर बहुत ज्यादा टैक्स लगाया जाता था, ठीक है, ताकि क्या हो, ताकि गवर्नमेंट क्या कर सके, सॉल्ट बेच के पैसा कमा सके। तो ये मोनोपोली थी, ठीक है। Mahatma Gandhi along with other nationalist reason that it was sinful to tax salt since it is such an essential item of our food. Mahatma Gandhi ने बोला कि ये तो एक सिंफुल है, मतलब एक तरह से क्या है, पाप है कि आप सॉल्ट के ऊपर टैक्स लगा रहे हो, सॉल्ट के ऊपर, नमक के ऊपर टैक्स लगा रहे हो, जो कि खाने का कितना एसेंशियल पार्ट है। लोगों को जीने के लिए नमक चाहिए रहेगा, नमक नहीं खाओगे आप एक लंबे समय तक नमक नहीं खाओगे बीमार भी पड़ सकते हो, ठीक है। तो ये बहुत, जैसे शुगर और सॉल्ट, ये दो चीजें तो आपके ब्लड सर्कुलेशन वगैरह सारी चीजों को रेगुलेट करती है ना। तो उस सेंस में क्या है, उन्होंने बोला कि इतना एसेंशियल आइटम है हमारे खाने का, अगर इस पे ही आप क्या लगा दोगे, टैक्स लगा दोगे, तो ये तो आपका अगली फेस दिखाता है, ब्रिटिश गवर्नमेंट से बोला, और आप पाप कर रहे हो एक तरह का, ठीक है। और महात्मा गांधी ने ये भी बोल दिया कि आपको जो करना है पाप करना है, पाप करते रहो, हम तो क्या करेंगे, इसके अगेंस्ट में प्रोटेस्ट करेंगे। तो therefore Gandhi ji declare that he would lead a march to break salt law. उन्होंने बोल दिया कि नॉन कॉपरेशन में जैसे क्या देखा था, हम कॉपरेट नहीं करेंगे आपके साथ। अब जो मूवमेंट लॉन्च होगा तो उन्होंने बोल दिया कि we will disobey you, हम आपका मतलब हम आपकी आज्ञा का उल्लंघन करेंगे, ठीक है। आपने बोला टैक्स दो, हम नहीं देंगे टैक्स, जाओ जो करते बने कर लो, इस तरह से, ठीक है। तो अब क्या होता है, देखो सॉल्ट को चूज करने का भी एक कारण रहा, और सॉल्ट को चूज करने का कारण क्या रहा, it could unite all rich and poor. अब मान लो क्या है, आदमी करोड़पति है, आदमी रोड़पति है, कुछ भी हो, पैसा कितना भी हो उसके पास, गरीब हो अमीर हो, सारी चीजें हैं, ठीक है, चाहे मेल हो फीमेल हो, चाहे किसी भी कास्ट का हो, सॉल्ट एक ऐसा इशू था जो हर इंसान की लाइफ से जुड़ा हुआ था, ठीक है। जैसे अगर आप बात की जाए आज एजुकेशन, मैं आज अगर एजुकेशन की बात करता हूं तो एजुकेशन एक ऐसा इशू है जो हर इंसान को कहीं ना कहीं क्या करता है, इन्फ्लुएंस करता है, हर इंसान को कहीं ना कहीं टच करता है। जब मैं बोलता हूं कि Magnet Brains फोर्थ से ट्वेल्थ तक का एजुकेशन दे रहा है फ्री ऑफ कॉस्ट, तो वो कहीं ना कहीं एक बड़ा इंपैक्ट क्रिएट कर रहा है, ठीक है। तो उसी तरह से क्या है कि अगर सॉल्ट की बात करें तो महात्मा गांधी ने सॉल्ट को ही क्यों डिसाइड किया, ठीक है। तो सॉल्ट को इसलिए डिसाइड किया क्योंकि सॉल्ट हर इंसान के जीवन में क्या एक अभिन्न अंग था, ठीक है। तो महात्मा गांधी ने सोचा कि सॉल्ट को मुद्दा बना के अगर कोई National Movement लॉन्च किया जाएगा तो ये देश के सभी लोगों को इंक्लूड कर लेगा अपने अंदर, दिमाग था ना, तो उसीलिए सॉल्ट को डिसाइड किया उन्होंने, ठीक है। And government rejected the demand as accepted expected, ठीक है। तो गवर्नमेंट ने क्या किया, डिमांड रिजेक्ट कर दी कि भैया सॉल्ट वॉल्ट पे टैक्स तो हम कम नहीं करेंगे, आपको जो करना है कर लो। अब क्या होता है, तो महात्मा गांधी ने बोला रुको, ठीक है, रुको जरा। तो महात्मा गांधी ने डिसाइड किया, then Gandhi ji and his follower march for over 240 miles from Sabarmati to coastal town of Dandi. Mahatma Gandhi ने बोला कि आप टैक्स नहीं कम करोगे, हम हमारी मार्च स्टार्ट करेंगे, और उस मार्च का नाम होता है डांडी मार्च। अब सवाल ये आता है वाई डांडी मार्च, ठीक है, ये मार्च को डांडी मार्च क्यों कहा महात्मा गांधी ने? चलो सॉल्ट के अगेंस्ट में मार्च स्टार्ट कर दी, इसे डांडी नाम क्यों दिया गया? और भी नाम दे सकते थे, ठीक है, दूसरे नाम दे देते, डांडी ही क्यों? तो देखो जगह के ऊपर से नाम आया है। महात्मा गांधी का आश्रम था साबरमती गुजरात में, ठीक है, ये गुजरात का मैप है तो इसको आप ऐसे आ, ये ये गुजरात बन गया, ठीक है हमारा। तो जैसे अब क्या होता है कि ये साबरमती है, ठीक, तो ये साबरमती आश्रम था उनका वहां पे। साबरमती से पैदल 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 चलते गए चलते गए चलते गए चलते गए, 240 माइल्स तक चले, ठीक है, 240 माइल्स तक चले और डांडी कोस्टल टाउन पे पहुंचे। डांडी, साबरमती से डांडी, तो अब साबरमती से डांडी तक गए, 24 दिनों तक पैदल पैदल चलते रहे, अपने साथ 78 वॉलंटियर्स, अकेले नहीं थे और अपने दूसरे 78 वॉलंटियर्स को लेके साथ में साबरमती से डांडी तक पैदल चले, 240 माइल्स चले, 24 दिन तक चले। तब जाके क्या हुआ, इस जो पूरी मार्च थी, जो पूरा एक कह सकते हैं दल बनाकर वो आगे के लोगों के साथ चलते जा रहे थे, उसे डांडी मार्च कहा, ठीक है। कितनी लंबी मार्च पास की उन्होंने। अब क्या होता था, तो रोज 10 माइल चलते थे अगर आप देखना चाहो तो एक तरह से, ठीक है। और फिर क्या करते थे, लोगों से मिलते थे, लोगों को बताते थे कि भैया ये देखो ब्रिटिश कितने गलत कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो सारी चीजें, और लोगों को प्रेरित करते थे कि National Movement में ज्वाइन करें। तो अब उन्होंने यहाँ पे किसी को बताया ये इंसान उठ के कहीं दूसरी जगह जाएगा, उत्तर प्रदेश गया, उसने वहां पे बताया, तो ऐसे नेशनलिस्ट मैसेज फैलने लगा, ठीक है। तो Gandhi ji and his follower marched over 240 miles from Sabarmati to the coastal town of Dandi, ठीक। अगली चीज क्या है, and while reaching there he broke, after reaching there he broke the government law by producing salt, ठीक है। अब क्या होता है, जब वहां पहुंच जाते हैं वो डांडी कोस्ट पे, तो अब क्या है, समुद्र है, समुद्र में तो क्या करना है आपको, पानी उबालना है, बस पानी उबालोगे नमक बन जाएगा। नमक कैसे बनता है पता है ना, तो समुद्र के पानी में अपने आप सॉल्ट डिसॉल्व रहता है। अब वो डिसॉल्व सॉल्ट में अगर आप पानी इवोपरेट कर दोगे तो क्या बचेगा, इवोपरेट हो गया पानी तो बचा नीचे सॉल्ट, ठीक है। तो उसी तरह से उन्होंने क्या बोला कि मैं सॉल्ट बनाता हूं, देखो, तो उन्होंने सॉल्ट बनाया और बोल दिया ब्रिटिश को, फिर ऐसे दिखाया चिढ़ाते हुए क्या कि देखो सॉल्ट बना लिया और टैक्स भी नहीं दिया मैंने, ठीक है, and I violated the salt tax, ठीक है, सॉल्ट लॉ जो था उसको मैंने वायलेट किया। तो Mahatma Gandhi breaking the salt law by picking up the lump of natural salt Dandi six April 1930, six April पे पहुंचे 1930 में, उन्होंने इस तरह से सॉल्ट लॉ को वायलेट किया। नमक उठा दिया, बोलते लोग क्या कर लोगे, सॉल्ट आ गया मेरे पास, मैंने टैक्स नहीं दिया, ठीक है। तो यहां से फिर क्या होता है, कंट्री में एक मूवमेंट लॉन्च करते हैं वो, ये आ, जो भी था डांडी मार्च, ये सारी चीजें जो थी, इसके बाद में फिर कंट्री में एक बड़ा मूवमेंट लॉन्च होगा। लोगों ने कैसे पार्टिसिपेट किया, तो पीपल्स पार्टिसिपेशन अगर समझे हम तो peasants, tribals and women participate in large number. अब देखो यहां पे एक शब्द आपको दिखेगा वुमेन, तो नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे इस बारे में और, लेकिन यहां आपको समझना है कि अब National Movement और ब्रॉड बेस में होते जा रहा था। तो बहुत सारे पीजेंट्स ने पार्टिसिपेट किया, किसानों ने, ट्राइबल्स आदिवासी भाइयों ने पार्टिसिपेट किया, महिलाओं ने पार्टिसिपेट किया। तो ये कुछ नए एंगल्स थे। अभी तक क्या हो रहा है, जैसे नॉन कॉपरेशन मूवमेंट देखोगे तो शहरों में एडुकेटेड अलाइट या फिर कह सकते हैं कि शहरों तक मूवमेंट लिमिटेड रहा था, लेकिन अब क्या एक ब्रॉड बेस मिल गया कि अब किसान भी, आदिवासी भी, विमेन भी, सभी लोग महात्मा गांधी के मैसेज को समझ पाए थे और सभी लोगों ने पार्टिसिपेट किया National Movement में, ठीक है। फिर क्या होता है, business federation published a pamphlet on the salt issues, ठीक है। तो बिजनेस पैम्पलेट वगैरह थे, तो न्यूज़पेपर वगैरह में छपने लगा सॉल्ट इश्यूज के ऊपर कि इंपॉर्टेंट मुद्दा है, गांधी जी ने सही किया, हमें National Movement में पार्टिसिपेट करना चाहिए। And then comes the call for civil disobedience movement, और बोला कि अब एक लॉ तोड़ा, ऐसे बहुत सारे लॉ तोड़ेंगे हम। तो कौन कौन से, जैसे चौकीदारी टैक्स वगैरह जो लगाए जाते थे। तो अब क्या है कि पूरे देश में माहौल बन गया एक तरह से, लोगों ने पार्टिसिपेट करना स्टार्ट कर दिया। सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट का नाम इसलिए दिया क्योंकि सिविल मतलब जो जनता है, तो जनता अब क्या करेगी, उल्लंघन करने वाली। डिसोबे मतलब आप किसी चीज का जब नहीं मानते हो ना, डिसोबे कर देते हो, तो अब जनता डिसोबे करेगी, उल्लंघन करेगी रूल्स का, रेगुलेशंस का, ठीक है, मानने से मना कर देगी। ये सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट यहां से लॉन्च होता है, ठीक है। अब ब्रिटिश रिस्पॉन्स, अब देखो आपको पता है कि ब्रिटिश को इतने अच्छे तो ही नहीं है जब इस तरह से लोग अब क्या कर रहे हैं, प्रोटेस्ट कर रहे हैं, लॉज वायलेट कर रहे हैं, तो ब्रिटिश गवर्नमेंट क्या करने वाली है, तो the government tried to crush the movement through brutal action against peaceful satyagrahis. अब देखो क्या है, एक चीज महात्मा गांधी ने क्लियर कर दी, भैया मूवमेंट अपन चलाएंगे सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट, लेकिन इस मूवमेंट के टाइम पे सब कुछ क्या करना है आपको, बहुत पीसफुली करना है। तो हमारे जो सत्याग्रही थे, ठीक है, जो सत्याग्रह के प्रिंसिपल के थ्रू, ट्रुथ और नॉन वायलेंस के थ्रू प्रोटेस्ट कर रहे थे, उन सत्याग्रही, पीसफुल सत्याग्रही के ऊपर ब्रूटल रिप्रेशंस का इस्तेमाल किया गया किसके द्वारा, ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा, ठीक है। Thousands were sent to jail, और बहुत सारे लोगों को जेल में डाल दिया गया, बहुत सारे लोगों को जेल में डाल दिया गया, बहुत सारे लोग महात्मा गांधी के साथ काम कर रहे थे, सारी चीजें हो रही थी इस बीच में। अब क्या हो रहा, तो बड़े बड़े लीडर्स जो थे, अच्छे लीडर्स को भी क्या कर दिया, जेल में डाल दिया, खान अब्दुल गफ्फार खान जैसे, ठीक है। तो आ, इसके चलते महात्मा गांधी थोड़ा सा डाइसी से होने लगे कि यार ये मूवमेंट कब तक सस्टेन करेगा, कैसे नहीं करेगा। फिर बाद में मूवमेंट भी कॉल ऑफ किया गया था, बुक में नहीं है, मैं आपको आगे की कहानी बता देता हूँ, मतलब सस्पेंस में ना छोड़ के जाऊं।
तो बाद में मूवमेंट को कॉल ऑफ कर लिया गया था। गांधी इरविन पैक्ट साइन होता है, तो वायसराय इरविन जो थे उनके बीच में और महात्मा गांधी के बीच में एक पैक्ट साइन होता है और मूवमेंट को कॉल ऑफ कर लिया गया था। कुछ लोग यहाँ पे भी नाराज हुए थे महात्मा गांधी से कि आप मूवमेंट कॉल ऑफ क्यों कर देते हो, अच्छा चल रहा था, लेकिन महात्मा गांधी ने बोला कि अभी देश में सिचुएशन ऐसी, इतने सारे लीडर्स अरेस्ट हो गए, उनका छुड़ाना भी जरूरी है, तो एक एग्रीमेंट पे किया जाता है कि आप लीडर्स को छोड़ देना, लेकिन ब्रिटिश धोखेबाज निकले थे तो उन्होंने छोड़ा भी नहीं था। ठीक है, ये पूरी कहानी मैंने आपको बता दी। चलो आगे देखो क्या है तो और आउटकम क्या रहा। लेकिन अब चलो मूवमेंट कॉल ऑफ भी कर लिया, लेकिन इससे कुछ अचीव हुआ था हमें। तो देखो यहाँ पे क्या है, the government of India act of 1935। इस मूवमेंट के बाद में मशक्कत चलती रही, हमारे लीडर्स परेशान करते रहे, प्रेशराइज करते रहे ब्रिटिश गवर्नमेंट को, तो कहीं ना कहीं ब्रिटिश गवर्नमेंट भी प्रेशराइज होकर उन्होंने बोला कि चलो कुछ तो आपको लिबर्टी देते हैं, कुछ इंडिपेंडेंस देते हैं। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 पास किया गया। आज जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है तो इस कॉन्स्टिट्यूशन में बहुत सारी चीजें, बहुत सारी मतलब बहुत सारी चीजें इसी एक्ट से उठाई गई है। अभी जो government of India act pass किया गया था तो इसमें प्रोविंशियल ऑटोनॉमी दी गई, मतलब जो अलग अलग स्टेट्स थे, ऐसे समझ लो 11 प्रोविंसेस थी, तो सारी प्रोविंसेस जो कंट्री में अलग अलग डिवीजन थे, पॉलिटिकल डिवीजन, जैसे बॉम्बे प्रोविंस हो गया, उत्तर प्रदेश हो गया, ठीक है, नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस हो गया, तो इन प्रोविंस को थोड़ी ऑटोनॉमी मिल गई है। मतलब वो अब क्या है, सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर में इतना स्ट्रिक्ट नहीं है कि ब्रिटिश गवर्नमेंट पूरी तरह से संभाले, उनको थोड़ी सी आजादी मिल गई, तो ये प्रोविंशियल ऑटोनॉमी मिली, ठीक है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट के बाद में। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट में रिकॉग्नाइज किया गया कि government would conduct an election to legislature in 1937, ठीक है। तो after two years after two years government of India act 1935 के बाद में क्या होने वाला है, दो साल बाद में इलेक्शन कंडक्ट करवाइए। कौन इलेक्शन कंडक्ट करवाएगी? गवर्नमेंट। तो ब्रिटिश गवर्नमेंट प्रोविंशियल लेजिस्लेचर के इलेक्शन के लिए क्या हो गई, तैयार हो गई कि हाँ दो साल बाद इलेक्शन होने वाले हैं। अब जब इलेक्शन हुए तो इलेक्शन में कांग्रेस ने धूम मचा दी। कैसे? तो Congress formed government in seven out of eleven provinces, ठीक है। तो ये जो प्रोविंशियल इलेक्शन हुए थे तो प्रोविंशियल इलेक्शन में टोटल इलेवन प्रोविंस थी, उन इलेवन प्रोविंस में से सात प्रोविंस में गवर्नमेंट किसकी बनी, सात प्रोविंस में गवर्नमेंट बनी कांग्रेस की। तो ये कहीं ना कहीं एक क्या हो गया, एक बड़ा इंपैक्ट क्रिएट कर दिया कांग्रेस ने कि हाँ कांग्रेस ने स्थापित कर दिया कि लोग जो है पॉपुलर सपोर्ट सपोर्ट जो है, पॉपुलर मैंडेट जो है वो किसके साथ में है, कांग्रेस के साथ में है, ठीक है। अब देखो ये सारी चीजें अच्छी चल रही थी, अब इस बीच में क्या हो जाता है, इस बीच में वर्ल्ड वॉर टू होने वाला है आगे। तो 97 तक हम कहीं ना कहीं विनिंग पोजीशन में दिख रहे थे कि आगे जाके और चीजें अच्छी हो सकती है। वर्ल्ड वॉर टू हो जाता तो वर्ल्ड वॉर टू होता है, सिचुएशन वर्ल्ड वॉर टू के टाइम पे बहुत ज्यादा बिगड़ जाती है। कैसे बिगड़ती है सिचुएशन वो भी समझो। तो वर्ल्ड वॉर टू के टाइम पे ऐसा होता है, वर्ल्ड वॉर टू के टाइम पे ऐसा होता है कि दो टीम बनती है, मैंने आपको पहले भी बताया था, एक टीम ब्रिटेन वाली थी, वर्ल्ड वॉर वन में जैसी बनी थी ना वैसी वर्ल्ड वॉर टू में भी टीम बनी है, और दूसरी टीम जो थी जर्मनी वाली थी।
अब इस बार चीजें ये बदल गई कि जर्मनी की टीम ज्यादा मजबूत दिख रही थी, ठीक है। तो वर्ल्ड वॉर टू के टाइम सिचुएशन ये थी कि ब्रिटिश राज जो था वो घुटने पे आ सकता था। देखो यही तो इंडिया की खासियत है कि हम मौका परस्त नहीं है। मौका परस्त समझते हो कि सिचुएशन आई तो हम क्या कर लेते हैं, धोखा देके भाग लेते हैं, वैसे लोग नहीं है इंडिया के लोग, ठीक है। हमने क्या किया यहाँ पे पता है, सिचुएशन ऐसी दिख रही थी कि यार जो भी है ब्रिटिश रूल खत्म हो जाएगा, सारी चीजें वो तो अलग है, लेकिन हमने ये देखा कि अभी वर्ल्ड वॉर टू में हमारे ऊपर जो रूल कर रहे हैं, ठीक है, हम जिनकी सॉवरेनिटी के अंदर हैं, हम ब्रिटेन के अंडर में थे, तो ब्रिटेन इस समय वॉर में एंगेज्ड है, तो being a colony of Britain हम ब्रिटेन को परेशान ना करें, हमारे लीडर्स इतने अच्छे थे उनने सोचा, ठीक है। तो वर्ल्ड वॉर टू के टाइम जो सिचुएशन थी, जो टफ सिचुएशन थी, ब्रिटेन के खून पसीने निकल गए थे जर्मनी से लड़ते हुए। जर्मनी में कौन थे पता है, हिटलर अंकल थे। तो वर्ल्ड वॉर टू के टाइम पे सिचुएशन बहुत खराब थी और उस समय पे हमारे लोगों ने सोचा कि आज हम सपोर्ट कर देते हैं ब्रिटेन का, हम अभी के लिए नेशनलिस्ट मूवमेंट को रोक लेते हैं, अब बाद में हमें आजादी दे देना, ठीक है। वही चीज होती है, देखो तो क्या होता है, वर्ल्ड वॉर टू सितंबर 1939 जब पोलैंड में घुस गए थे हिटलर, जर्मनी, जर्मन आर्मी जो थी पोलैंड में कब्जा कर लेती, उसके बाद में क्या होता है, वर्ल्ड वॉर टू स्टार्ट होता है। वर्ल्ड वॉर टू जब स्टार्ट होता है तो people were critical of Hitler. देखो अब यहां पे भी महात्मा गांधी का एक बहुत इंपॉर्टेंट आइडियोलॉजी यहां पे देखने को मिलती है। महात्मा गांधी ने कांग्रेस को समझाया, कांग्रेस लीडर्स खुद भी समझदार थे, और क्या हुआ कि उन्होंने देखा कि आज हमें तो आजादी चाहिए, हम आजादी ले भी लेंगे क्योंकि अभी ब्रिटेन कमजोर है, ब्रिटेन तो वॉर में एंगेज्ड है, यहां पे एक और मूवमेंट चालू हुआ कि ब्रिटेन इतने में घुटनों पे आ जाएगा, ठीक है, लेकिन हम आजादी ले लेंगे और ब्रिटेन हमारे, मतलब हम भी ब्रिटेन से आजाद हो जाएंगे और ब्रिटेन भी हार जाएगा। क्यों हार जाएगा? क्योंकि हिटलर जो है वो पावरफुल पोजीशन में दिख रहा था उस समय पे, और अगर हिटलर जीतता तो वो ह्यूमैनिटी की हार होती। क्यों? क्योंकि हिटलर जिस तरीके से देश चला रहा था, उसने क्या किया, ज्यूज जो थे, तो मतलब वो हिटलर एक, एक तरह का कह सकते हैं, देखो हिटलर जर्मनी के लिए नेशनलिस्ट होगा बहुत बड़ा, ठीक है, हमारे लिए हमारे लोगों ने क्या दी, शहादत दी, ठीक है, हमारे लोगों ने शहीद हुए तो वो हमारे लिए नेशनलिस्ट है। वैसे ही जर्मनी के लोग हिटलर को क्या मानते होंगे, बहुत बड़ा लीडर मानते होंगे, लेकिन हिटलर जिस तरीके का इस्तेमाल कर रहा था वो उसके देश में एक रिलीजन के लोगों को क्या कर रहा था, मार रहा था, ठीक है, तो जो कि क्या था, ह्यूमैनिटी के अगेंस्ट था। तो हमारे लीडर्स ने बोला कि इस तरह का कम्युनल लीडर अगर जीतता है वर्ल्ड वॉर में, और जीतने के बाद में फिर वर्ल्ड में क्या होगा, ह्यूमैनिटी के अगेंस्ट में कितना क्राइम होगा, क्या होगा, ये वो सारी चीजें। तो हमारे लोग आ, जो इंडियन नेशनलिस्ट थे, they were critical about the Hitler, ठीक है, therefore Congress leaders were ready to support British war efforts. सोचो कितनी अच्छी बात है। तो हमारे लीडर्स ने सोचा कि अभी आजादी लेना दूसरी चीज है, पहले वर्ल्ड में ह्यूमैनिटी को संभालना बहुत ज्यादा जरूरी है। और उन्होंने बोला कि ब्रिटेन कहीं हार ना जाए, ब्रिटेन हार गया तो हम तो आजाद हो जाएंगे, लेकिन वो हिटलर जो है वो पूरे विश्व में फिर त्राही त्राही मचा देगा। तो उसके चलते क्या होता है कि Congress leaders were ready to support the British efforts, British war efforts. तो मतलब हमारे लीडर्स ने बोल दिया कि हम ब्रिटेन को सपोर्ट करते हैं, आप लड़ो, लड़ते रहो, अच्छे से लड़ो, इंडिया की चिंता मत करो, इंडिया अभी कोई बड़ा धमाका नहीं करेंगे हम इंडिया में, लेकिन जब वॉर खत्म होगा तो आपको प्रॉमिस करना होगा कि आप हमें आजादी दे दो, ठीक है, ये बात हुई। अब क्या होता है, तो in return they wanted that India be granted independence after the war, ये बात तय हो गई थी। लेकिन होता क्या है, अब आप पूछोगे आजादी मिली फिर सर, ठीक है, तो क्या ये ब्रिटिश है, ठीक है, वही लातों के भूत बातों से नहीं मानते ना। तो यहाँ पे इन्होंने क्या बोल दिया कि आ, मतलब कंसेंसस रेडी नहीं हो पा रहे थे कि हाँ वॉर के बाद में हम आजादी दे देंगे, ये वो सारी चीजें, ठीक है, डाइसी सी सिचुएशन दिख रही थी। तो हमारे देखो यहाँ पे क्या थी, British refuse to concede the demand, British ने मना बोल दिया कि नहीं नहीं आजादी वाजादी तो नहीं देंगे, आपको जो करना है कर लो उस तरह से। मतलब यहाँ पे क्या है, खुद की नाव डूब रही है, लेकिन ये क्या बोल रहे हैं, क्या बोल रहे हैं कि हम तो भैया रेस लगाएंगे हमारी नाव से, तो उस तरह की सिचुएशन हो रही थी, ठीक है। अब कांग्रेस ने भी सोच लिया कि हमने तो इन्हें एक मौका दिया था, अच्छा अब नहीं मान रहे तो क्या होता है, the Congress ministries resigned in protest. तो कांग्रेस मिनिस्टर्स जो थे, जितने भी कांग्रेस के लीडर्स थे जो गवर्नमेंट में थे, उन्होंने रिजाइन कर दिया और बोल दिया अब एक और मूवमेंट लॉन्च करेंगे, रुक जाओ जरा तुम। 1939 से वॉर चालू हुई थी, फिर अगला हमारा जो बड़ा मूवमेंट हम लॉन्च करेंगे वो 1942 में लॉन्च करेंगे। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में मैं आपको बताऊंगा। उससे पहले, उससे पहले क्या है, मतलब देखो कहानी सीरीज में चल रही है और सीरीज ध्यान रखना आप कि आ, 1929 के बाद में जैसे क्या होता है कि उन्होंने बोला कि स्वराज लाना है तो हमें कुछ करना पड़ेगा, तो सॉल्ट मार्च करी, ठीक है। सॉल्ट मार्च के बाद में civil disobedience movement, civil disobedience movement को कॉल ऑफ करना पड़ा, लेकिन उसके बाद में जो government of India act pass हुआ तो उससे 1937 में हमें क्या मिल गई, प्रोविंशियल ऑटोनॉमी मिल गई। इलेक्शन हुए, इलेक्शन में हमने कांग्रेस ने सात सीटें जीती ग्यारह प्रोविंसेस में थे, ये सब कुछ हुआ। अब ये जो पूरी कहानी हुई है, जरा रुको एक मिनट, हाँ। तो अब क्या होता है, जो पूरी कहानी हुई, इस पूरी कहानी में आपने क्या देखा, इस पूरी कहानी में आपने देखा समझा कि कहीं ना कहीं कांग्रेस पावर में आते जा रही थी, ठीक है, ब्रिटिश गवर्नमेंट में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने लग रही थी। फिर उसी बीच में वर्ल्ड वॉर हो जाता, वर्ल्ड वॉर में हम दया दृष्टि दिखाते कि चलो हिटलर क्या है, हिटलर ज्यादा बड़ी परेशानी है, आजादी से बड़ी परेशानी हिटलर है, हमारे लिए नहीं ह्यूमैनिटी के लिए, तो उसके चलते हमने सपोर्ट करने की कोशिश करी, लेकिन British they were not ready to coincide with our demands, ठीक है, हमारी डिमांड मानने को तैयार नहीं थे। तो ब्रिटिश मिनिस्टर, जो कांग्रेस मिनिस्टर्स थे उन्होंने रिजाइन कर दिया और बोला कि अब आगे मिलो आप, ठीक है, मतलब एक बड़ा मूवमेंट दूसरा लॉन्च करेंगे हम देश में। तो 1939 के बाद में अब जो सीक्वेंस में आगे बढ़ रहे हैं आप, तो 42 में क्या होने वाला है, एक बड़ा मूवमेंट लॉन्च होगा। वो पढ़ने से पहले मैं आपको क्या बताऊंगा, वो पढ़ाने से पहले एक चीज बताऊंगा कि विमेन का क्या कंट्रीब्यूशन रहा, ठीक है। तो जो आपके बॉक्स में डिटेल दी है उसे हम क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में, फिर उसके बाद में हम कहानी आगे बढ़ाएंगे क्विट इंडिया मूवमेंट 1942 वाली, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है आपको सीक्वेंस क्लियर। अब देखो क्या है, Magnet Brains पे क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी चीजें, सभी चीजें मतलब क्या होता है, तो सारे subjects, maths, Hindi, social science, सारा सब कुछ क्या है आपको free of cost, free of cost, सारे video lecture free of cost available हैं, तो जिनके थ्रू आप क्या कर सकते हैं, घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं, है ना मजेदार बात। आपको क्या करना है, अपने जूनियर्स और सीनियर्स को बताना है, अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू रखना है, सारी चीजें कंप्लीटली घर बैठे पढ़ना है। फाइन, नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में मिलते हैं अगले टॉपिक के साथ। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.